Hello everyone, welcome to PG lifestyle. आज मैं बनाने जा रही हूँ vermicelli custard. वैसे तो वर्मिसिली और फ्रूट कस्टर्ड दोनों ही अलग अलग बनाए जाते हैं, पर आप एक बार इन दोनों को मिलाकर बनाकर देखिए, ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनकर तैयार होते हैं। यकीन मानिए, आप एक बार इसे बनाकर खाएंगे तो इसके फैन हो जाएंगे। आप इसे आने वाले फेस्टिवल जैसे ईद और रक्षाबंधन पर भी बनाकर खा सकते हैं। रक्षाबंधन पर कुछ लोगों के यहाँ सेवियां बनाई जाती हैं। इस बार सेवियां आप इस तरह से बनाकर खाइए तो सब लोग आपकी तारीफ करेंगे। तो without wasting the time, let's start the video.
इसको बनाने के लिए सबसे पहले हम एक पैन लेंगे, इसमें हम डालेंगे दूध। यहाँ मैंने टोटल एक लीटर दूध का यूज़ किया है, जिसमें से एक कप मैंने साइड में निकाल कर रख दिया है, जिसको हम बाद में यूज़ करेंगे। तो सबसे पहले हम दूध को बॉईल कर कर तैयार करेंगे। कुछ देर बाद आप देखेंगे दूध में बॉईल आ चुका है। इसे हल्का हल्का चलाते रहें, नहीं तो दूध नीचे लग जाएगा और इसमें स्मेल आ जाएगी। दूध बॉईल होने के बाद इसमें हम डालेंगे हाफ कप रोस्टेड vermicelli, जो कि आपको मार्केट में इजीली मिल जाएगी। अगर आपके पास रोस्टेड vermicelli नहीं है तो इसको पहले रोस्ट कर लें। Vermicelli रोस्ट करने के लिए पैन में थोड़ा सा घी डालकर vermicelli डालें और हल्का गोल्डन ब्राउन होने तक रोस्ट करें। तो सेवइयाँ डालकर इसे मीडियम फ्लेम पर 9 से 10 मिनट तक पकने के लिए छोड़ दें। 9 से 10 मिनट बाद आप देखेंगे सेवइयाँ पक चुकी हैं और ये थोड़ी सी फूल भी चुकी हैं। अब इसमें हम डालेंगे हाफ कप शुगर। शुगर आप अपने अकॉर्डिंग कम और ज़्यादा कर सकते हैं, ये टोटली टेस्ट पर डिपेंड करता है। आपको जितना ज़्यादा मीठा पसंद हो उतनी शुगर डालें। हमारे घर में थोड़ी मीठा कम पसंद किया जाता है तो इसलिए मैं हाफ कप शुगर का यूज़ कर रही हूँ। शुगर डालने के बाद इसे कॉन्टीन्यूसली अच्छे से मिक्स करते रहें, अदरवाइज ये नीचे लग जाएगी। इन द मीन वाइल हम कस्टर्ड की स्लरी बनाकर तैयार करेंगे। यहाँ मैंने एक बाउल में लिया है दो चम्मच भरकर custard powder. यहाँ मैंने वनीला कस्टर्ड का यूज़ किया है, आप अपनी पसंद का कोई भी फ्लेवर यूज़ कर सकते हैं। अब इसमें हम डालेंगे दूध, जो मैंने पहले बचा के रख रखा था। यहाँ मैंने हाफ कप दूध का यूज़ किया है। इन दोनों को अच्छे से मिक्स कर लें और एक लम्प फ्री स्लरी बनाकर तैयार करेंगे।
इधर हमारी सेवैयाँ बनकर तैयार हैं। अब इसमें हम डालेंगे कस्टर्ड जो हमने बनाकर तैयार किया है। थोड़ा थोड़ा कस्टर्ड डालें और मिक्स करें। इसी तरह से सारा कस्टर्ड डालकर अच्छे से मिक्स करें। कस्टर्ड डालने के बाद इसे लगातार चलाते हुए दो से तीन मिनट तक पकाएँ। दो से तीन मिनट के अंदर कस्टर्ड गाढ़ा हो जाएगा। कुछ देर बाद आप देखेंगे सेवैयाँ गाढ़ी हो चुकी हैं। इसी टाइम पर हम गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे, क्योंकि ये बनने के बाद और भी ज़्यादा गाढ़ी हो जाएँगी। ठंडा होने के बाद अब इसे फ्रिज में दो घंटे के लिए रख दें। दो घंटे बाद इसे फ्रिज से निकालें और ठंडा ठंडा सर्व करें। इसे सर्व करने के लिए सबसे पहले हम इसमें डालेंगे सेवियाँ, उसके बाद इसमें हम डालेंगे फ्रूट्स। यहाँ मैंने ग्रेप्स और एप्पल का यूज़ किया है। आप अपनी पसंद के कोई भी फ्रूट्स यूज़ कर सकते हैं। इसके बाद इसमें थोड़ा सा सेवियाँ और डालें और उसके बाद इसे ड्राई फ्रूट्स के साथ गार्निश करें। यहाँ मैंने बादाम का यूज़ किया है, आप अपनी पसंद के कोई भी ड्राई फ्रूट्स इसमें डाल सकते हैं। Vermicelli custard सर्व करने के लिए तैयार है। आप इसे बाउल और ग्लास किसी में भी सर्व कर सकते हैं। ये बहुत ही टेस्टी और डिलीशियस बनकर तैयार हुआ है। You must try this recipe.
तो ये थी मेरी आज की वीडियो। आपको मेरी वीडियो कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। और आपने अगर अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो please like, share and subscribe my channel and don't forget to press the bell icon button so that future notification आपको मिलते रहें। Till then bye bye.